सो हेलो एवरीवन, स्वागत है दोस्तों एक बार फिर सब सभी लोगों का हमारे इस न्यू वीडियो में। दोस्तों काफ़ी दिनों से जब मैंने अपनी वीडियो डाली थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि जो CISF के 41 सेंटर्स बनाए गए हैं आपके फिजिकल कंडक्ट कराने के लिए फायरमैन का, तो उसके रिगार्डिंग स्टूडेंट्स के कमेंट आ रहे थे कि सर क्या आसाम में भी कोई सेंटर बनना है, कोई दिल्ली में सेंटर बना है, और बहुत तरह के उनके कमेंट्स आ रहे थे कि सर सेंटर कहाँ कहाँ बना है ताकि उनको प्री प्लानिंग कर सकें अपने फिजिकल देने जाने के लिए जब भी Admit Card आएगा उससे पहले थोड़ी सी मन में उनकी क्यूरी जा रही थी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बेसिकली बताने वाला हूं कि आपके जो 41 सेंटर्स बनाए गए हैं ये कहां कहां पे बनाए गए हैं, किन किन रीजन्स में बताए बनाए गए हैं और कौन सा जो रीजन है, कौन सा सेंटर जो है आपके घर से नज़दीक होगा। ठीक है, इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों इसके रिगार्डिंग जो आपके मन में कन्फ्यूजन होगा वो क्लियर हो जाएगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको इस तरह का जितनी ही वीडियो जो सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए दोस्तों बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम बात करें तो आपके जो CISF constable fireman की जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है, यानी कि जो आपका वैकेंसी है दोस्तों ये फरवरी में आई थी और आपका जो फिजिकल है ये अगस्त और सितंबर में कंडक्ट होगा। ठीक है, यानी अगस्त लास्ट या फिर सितंबर के फर्स्ट वीक तक आपका जो फिजिकल है ये कंडक्ट करा लिया जाएगा। ठीक है, अकॉर्डिंग टू this notification जो कि आपका होम मिनिस्ट्री की तरफ से जारी किया गया है और आपका Admit Card जो है ये बीस तारीख तक आने की संभावना है, बीस अगस्त तक आने की संभावना है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं कि आपके जो 41 सेंटर्स बनाए गए हैं ये कहाँ कहाँ बनाए गए। तो सबसे पहले दोस्तों जो आपका सेंटर बनाया गया है ये ईस्ट सेक्टर, ठीक है, ये दोस्तों आपका डायरेक्शन वाइज बनाया गया है जिसमें कि आपका सबसे पहला है ईस्ट सेक्टर, ठीक है, यानी पूर्वोत्तर का, जिसमें कि आपके बिहार झारखंड के जो राज्य हैं ये कवर अप होते हैं और इसमें आपके टोटल सात सेंटर्स बनाए गए हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे कि सात सेंटर्स बनाए गए हैं, जो कि आपका पहला है एक बरौनी में, ठीक है, आईओसी बरौनी है। उसके बाद आपका है खाले गांव में, इसके बाद है आपका बोकारो में, Dhanbad, Ranchi, RB Ranchi, NTPC branch है। ठीक है, तो बेसिकली आपके ये चार सेंटर्स जो सात सेंटर्स बनाए गए हैं, एक है आपका बरौनी में, मैंने जैसे बताया आपको, एक है बोकारो में, एक खलगांव में है आपका, एक धनबाद में है, एक रांची, दो रांची में है और एक एनटीपीसी है। ठीक है, तो यानी सात सेंटर्स आपके ये होगा जो कि बिहार झारखंड वाले स्टूडेंट हैं। आप देख सकते हो कि आपके घर से कौन सा सेंटर जो है नज़दीक होगा। इसके बाद दूसरा बात कर लेते हैं हम कि दूसरा सेंटर कौन सा है। तो दोस्तों ये जो है आपका साउथ ईस्टर्न, साउथ ईस्टर्न जो सेक्टर है उसका कोलकाता, ठीक है, इसके अंतर्गत आपके कौन कौन से राज्य आ जाएंगे। तो जो भी स्टूडेंट अंडमान निकोबार आइसलैंड सिक्किम ओडिशा और वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं, इनके लिए जो दोस्तों जो बेस्ट सेंटर बनाया गया है, मीन्स कि जो इनका सेंटर बनाया गया है, इनके तीन सेंटर्स बनाए गए हैं। ठीक है, तो अगर आप भी इन स्टेट से बिलोंग करते हो तो आपका तीन सेंटर है, एक है आपका राउरकेला, कोलकाता और दुर्गापुर। ठीक है, राउरकेला, कोलकाता और दुर्गापुर दोस्तों जो है ये तीन सेंटर्स आपके लिए बनाए गए हैं। अगर आप बिलोंग करते हो अंडमान और निकोबार, सिक्किम, ओडिशा या फिर वेस्ट बंगाल से, तो ये चार स्टेट का तीन सेंटर बनाए गए हैं, राउरकेला, कोलकाता और दुर्गापुर। ठीक है, इसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं कि नेक्स्ट कौन सा है। तो नेक्स्ट है दोस्तों आपका तीसरा है साउथ सेक्टर, यानी अगर आप साउथ से बिलोंग करते हो, स्पेशली इन स्टेट्स के नाम है दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पे मेंशन किया गया, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, केरला, लक्षद्वीप, पुडुचेरी, तमिलनाडु एंड तेलंगाना। अगर आप इन स्टेट से बिलोंग करते हो तो आपके लिए दोस्तों टोटल पाँच सेंटर्स बनाए गए हैं। और ये कहाँ कहाँ पे बनाए गए हैं, तो सबसे पहले दोस्तों जो है आपका विशाखापट्टनम में एक सेंटर बनाया गया है।
इसके बाद दोस्तों आपका हैदराबाद, ठीक है, भेल हैदराबाद, चेन्नई, ठीक है, उद्योग मंडल बेंगलुरु में आपके जो सेंटर्स है ये बनाए गए हैं। यहाँ पे पाँच सेंटर्स जो कि आप देख सकते हो, एक है आपका विशाखापट्टनम में, एक है आपका हैदराबाद, एक है चेन्नई, एक है उद्योग मंडल और पांचवा जो है ये बेंगलुरु है। तो पाँच सेंटर्स बनाए गए हैं स्पेशली उन स्टूडेंट्स के लिए जो भी ये पाँच स्टेट से बिलोंग करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हो आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, केरला, लक्षद्वीप, पुडुचेरी, तमिलनाडु एंड तेलंगाना, इनके लिए पाँच सेंटर्स टोटल बनाए गए हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों चौथे नंबर पे आपका आता है वेस्टर्न सेक्टर, ठीक है, वेस्ट सेक्टर यानी कि पश्चिमी सेक्टर। अगर आप दोस्तों इन स्टेट से बिलोंग करते हो जो कि यहाँ पे मेंशन किए गए हैं, जिसमें कि आपका महाराष्ट्र है, गोवा है, दादरा एंड नगर हवेली है और गुजरात है, ठीक है। तो दमन दीव, महाराष्ट्र, गोवा और गुजरात से अगर आप बिलोंग करते हो तो आपके लिए तीन सेंटर्स बनाए गए हैं, जिसमें कि आपका एक है मुंबई, एक है नासिक और एक है बड़ौदा, ठीक है। तीन सेंटर्स बनाए गए हैं इन सारे स्टेट के लिए जो आप देख सकते हो यहाँ पे वेस्ट सेक्टर में आते हैं, जिसमें कि आपका मेंशन किया गया है। इन स्टेट के लिए तीन सेंटर्स बनाए गए हैं आपका मुंबई, नासिक और बड़ौदा, स्पेशली महाराष्ट्र, गुजरात, गोवा और दमन दीव दादरा एंड नगर हवेली के लिए, ठीक है। ये आपके तीन सेंटर्स बनाए गए हैं। इसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं कि हम सेंट्रल, ठीक है, सेंट्रल सेक्टर के लिए कौन-कौन से सेक्टर बनाए गए हैं। तो सेंट्रल सेक्टर जो कि आपके कंडक्ट करता है छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश, ये दो स्टेट के लिए दोस्तों आपके तीन सेंटर्स बनाए गए हैं इसके लिए भी। और सेंटर्स के जो नाम है आप देख सकते हो यहाँ पे, ये सबसे पहला देवास, भिलाई और भोपाल, तीन सेंटर्स बनाए गए हैं आपके सेंट्रल सेक्टर के लिए, जिसके अंतर्गत आपके दो राज्य आते हैं, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश। बिल्कुल इसी के तहत जो आपका दोस्तों फिजिकल होगा ये इन्हीं स्टेट में होगा, इन्हीं जगहों पे होगा, ठीक है। तो कहाँ पे होगा? देवास में, भिलाई में और भोपाल में, ठीक है। इसके बाद है नॉर्थ ईस्टर्न सेक्टर, जो कि स्टूडेंट परेशान थे असम वगैरह को लेकर के कि कहाँ होगा मेरा। तो नॉर्थ ईस्टर्न सेक्टर में दोस्तों आपके अरुणाचल प्रदेश, ध्यान दीजिएगा, अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड एंड त्रिपुरा, ये आपके दो, तीन, चार, पाँच, छः स्टेट का दोस्तों जो है आपका जो फिजिकल होगा केवल एक ही जगह पे होगा, ये है आपका गुवाहाटी, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, आसाम का, अरुणाचल प्रदेश का, मणिपुर का, मेघालय का, मिजोरम का और नागालैंड का जो फिजिकल होगा आपका आईओसी गुवाहाटी में होगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, बस एक ही सेंटर आपके लिए बनाया गया है जो भी नॉर्थ ईस्टर्न सेक्टर से बिलोंग करते हैं। इसके बाद सातवें नंबर पे दोस्तों जो है आपका देख सकते हो यहाँ पे कि नॉर्थ सेक्टर, ठीक है, यानी जो पक्षी उत्तरी सेक्टर है, इसमें जो दोस्तों जो आपके स्टेट आ जाते हैं, इसमें आपके चंडीगढ़, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख, पंजाब, जम्मू एंड कश्मीर और राजस्थान, इन स्टेट का दोस्तों आपके छः सेंटर्स बनाए गए हैं, जिसमें कि आपका सलाल, भटिंडा, चंडीगढ़, दियो करके ऐसे भी तीन चार सेंटर्स है और उसकी जो दोस्तों जो लिस्ट है आपको नहीं मिल पाई है, मैं स्क्रीन को ऊपर डिस्प्ले कर दूंगा, आप देख लेना, ठीक है। इसके बाद दोस्तों एक और जो है आपका कमांड बना है, एक और सेक्टर है जो कि एनसीआर है, ठीक है, दिल्ली एनसीआर।
इसके भी दोस्तों आपको जो सेंटर्स बनाए गए हैं, ये भी सात सेंटर्स बनाए गए जिसके अंदर आपका पानीपत हो गया, इसके बाद आपका है अम्बाला हो गया, और इसी तरह से आपके सात सेक्टर्स बनाए गए हैं। अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, स्क्रीनशॉट लगा हुआ है कि ये सारे से सातों सेक्टर्स में, सेंटर्स में आपके जो फिजिकल होंगे CISF के ये कंडक्ट होंगे। दोस्तों ये कोई मैं अनऑफिशियल नहीं बता रहा हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये ऑफिशियल है जो कि जारी किया गया था CISF के द्वारा, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के द्वारा। आप यहाँ पर देख सकते हो कि सब्जेक्ट जो है मेंशन किया गया है कि आपका recruitment of a constable fire 21 जो दिया गया है CISF की तरफ से। आप यहाँ पर देख सकते हो कि आपका दोस्तों जो फिजिकल होगा, पीईटी और पीएसटी जो होगा, ये आपका अगस्त और सितंबर में होगा। तो इसके लिए क्या आपके डॉक्यूमेंट्स चाहिए, क्या चीज़ चाहिए, सारे चीज़ों की मैंने वीडियो बना रखी है। अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम आ रही है तो मैं स्पेशल एक वीडियो में केवल डॉक्यूमेंट्स के रिगार्डिंग बता दूंगा कि आप डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से प्रिपेयर करो, क्योंकि आपका जब फिजिकल होगा तो सेम डे आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाला भी प्रोसेस किया जाएगा। तो I hope दोस्तों कि सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी, और अगर आ गई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।